दोस्तों, फिर से एक नए वीडियो में आपका स्वागत है। आज देखने वाले हैं उपसर्ग, Hindi vyakaran का उपसर्ग। और ये उपसर्ग सब एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट होता है, चाहे आप टेंथ में हो, एलेवेंथ में हो या ट्वेल्थ में हो या किसी भी बोर्ड का एग्जाम दे रहे हो, ठीक ना, कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए, तो सबके लिए इम्पोर्टेंट होता है। तो आप लोग ध्यान से देखिए और बहुत ही इम्पोर्टेंट है और इससे ज़्यादा ऑब्जेक्टिव पूछा जाता है उपसर्ग और प्रत्यय से। तो आज देखने वाले हैं क्या, उपसर्ग। तो उपसर्ग जानिए कि क्या होता है। उपसर्ग, उपसर्ग उस शब्दांश को कहते हैं जो किसी शब्द के पहले आकर उसका विशेष अर्थ प्रकट करता है। अब देखिए कह रहा है यहाँ पर विशेष अर्थ, जो किसी शब्द के पहले आकर उसका विशेष अर्थ प्रकट करता है, यानी कि मूल शब्द के पहले आकर कोई शब्द आकर जुड़ जाएगा उसको ही हम लोग कहेंगे उपसर्ग। तो उपसर्ग समझने के लिए तो यहाँ पर मैं आपको उदाहरण में समझाता हूँ। तो यहाँ पर आप लोग मान के चलिए कि मैं ले लेता हूँ यहाँ पर उपहार, ठीक ना। तो उपहार मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ, ठीक ना, मैं यहाँ पर उपहार लिख लिया हूँ। अब देखिए उपहार, तो मूल शब्द क्या हो गया, तो यहाँ पर क्या कह रहा है, यहाँ पर कह रहा है, आप लोग यहाँ पर अच्छे से देखिएगा, कह रहा है कि मूल शब्द के पहले आकर, देख लीजिए किसी शब्द के पहले आकर उसका विशेष, यानी कि पहले आएगा, तो मैं यहाँ पर उपहार पहले लिखता हूँ, उपहार। तो इसके पहले देख लीजिए शब्द के पहले आकर, यानी कि पहले किधर से शुरू होता है, इधर से पहले, तो ये पहले क्या हो गया, उप हो गया। हार, हार देखिए यानी कि शब्द के पहले आकर उसका विशेष अर्थ बता रहा है। तो मूल शब्द यहाँ पर क्या हो गया, मूल शब्द आपका हो गया हार, और एक नया शब्द क्या आ गया, हार के पहले क्या आ गया, उप, यानी कि इसको ही हम लोग कहेंगे उपसर्ग। इसमें उपहार में कौन सा उपसर्ग है, तो उप उपसर्ग है, ठीक ना। अब जैसे कि मान के चलिए कि अब यहाँ पर देखिए हार, हार का एक पहले भी मतलब होता है। हार का मतलब होता है पराजित हो सकता है, या हार एक माला जो हम लोग पहनते हैं, तो हार का एक मतलब होता है, ठीक ना। अब एक नया शब्द आ गया, नया शब्द आके क्या जुड़ गया, पहले एक नया शब्द आके क्या जुड़ गया, उप। उप नया शब्द आके जुड़ गया, तो इसका एक क्या होगा, विशेष अर्थ प्रकट होगा। उप आ गया यानी कि उपहार। अब इसका विशेष अर्थ उपहार हो गया, तो इसको हम उपहार को हम लोग क्या बोल सकते हैं, गिफ्ट भी बोल सकते हैं, तोहफा भी बोल सकते हैं। तो नया शब्द बन गया ना उपहार। पहले मूल शब्द क्या था, हार, और नया शब्द इसके पहले आकर, देख लीजिए शब्द के पहले आकर उसका विशेष अर्थ प्रकट करता है, यानी कि उप आ गया और इसका विशेष अर्थ, अर्थ प्रकट कर दिया उपहार, यानी कि गिफ्ट, तोहफा भी कह सकते हैं। तो इसको ही हम लोग कहते हैं उपसर्ग। अब देख लेते हैं कि क्या क्या होता है उपसर्ग में।
देख लीजिए, उपसर्ग दो शब्दों के योग से बना है। क्या उपसर्ग कौन दो शब्दों से मिलकर बना है? तो उप जोड़ सर्ग, उपसर्ग। देख लीजिए, उप जोड़ सर्ग, उपसर्ग कितने शब्दों से मिलकर बना है? तो दो शब्दों के योग से मिलकर बना है। तो अब देखिए उप का मतलब क्या होता है, इस उप का मतलब क्या होता है? तो उप, उप मतलब होता है समीप या पास या निकट। उप का मतलब होता है समीप भी कह सकते हैं या पास भी कह सकते हैं या नज़दीक भी कह सकते हैं या निकट भी कह सकते हैं, ठीक ना। अब देखिए यहाँ पर सर्ग, सर्ग का भी मतलब होगा, तो सर्ग का मतलब होता है सृष्टि करना, यानी कि रचना करना। सर्ग का क्या मतलब होता है? रचना करना। तो एक बार फिर से बोल दीजिए, उपसर्ग दो शब्दों के योग से बना होता है और उप का अर्थ होता है समीप, पास या निकट, और सर्ग का अर्थ होता है सृष्टि करना, यानी कि रचना करना, ठीक ना। अब देखिए कुछ मैं आप लोगों के सामने उपसर्ग मैं आपको सामने देता हूँ, ठीक ना। तो यहाँ पर आप लोग देख रहे होंगे कि यहाँ पर आपका शब्द है ये, और ये उपसर्ग है, और ये मूल शब्द है, ठीक ना। तो अब देखिए मूल शब्द, मूल शब्द क्या हो गया? नाथ। नाथ किसको कहते हैं? तो आप लोगों को ये पता है कि नाथ किसको कहते हैं, ठीक ना, नाथ कहते हैं। अब उपसर्ग, उपसर्ग क्या आ गया? मूल शब्द के पहले, इनके किसी शब्द, इस नाथ शब्द के पहले क्या आकर लग गया? ओ, ओ लग गया। तो नाथ का भी एक पहले मतलब होता था और ओ लग गया, ये दोनों के साथ में अनाथ हो गया, और अनाथ का एक नया मीनिंग आ गया। अनाथ का मतलब नया मीनिंग होता है, तो आप लोग अनाथ मतलब समझ गए होंगे क्या होता है, बोलने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक ना। अब जैसे कि यहाँ पर देख लीजिए मूल शब्द, मूल शब्द यहाँ पर क्या है? धर्म। धर्म है एक मूल शब्द, और इसमें आके एक नया शब्द क्या आ गया? इसके पहले एक नया शब्द आके जुड़ गया, ओ। नया शब्द क्या आके जुड़ गया? ओ। और ये एक नया विशेष अर्थ, ये दोनों जुड़ के एक विशेष अर्थ प्रकट कर दिया, क्या? अधर्म। यानी कि अधर्म में कौन सा उपसर्ग है? अ उपसर्ग है, और मूल शब्द क्या है? धर्म है, ठीक ना। सेम उसी तरह आप यहाँ पर ले लीजिए अधिकार। अधिकार में कौन सा हो? देख लीजिए कार, कार का, कार एक क्या है? मूल शब्द है, और इसके पहले कौन सा शब्द? अधि आ गया। तो ये दोनों जुड़कर क्या एक नया शब्द का रचना कर दिया, अधिकार, और इसमें से उपसर्ग हो गया अधि और कार हो गया ये मूल शब्द। सेम उसी तरह ले लीजिए यहाँ पर अनुशासन को भी, सेम सबको कर सकते हैं आप लोग, करके ट्राई कीजिए, या अनुपस्थित को भी लीजिए, अनुकरण को लीजिए या अनभिज्ञ को लीजिए, सब एक ही रकम होगा, ठीक ना।
तो यहाँ पर आप लोग अनुशासन को ले लीजिए, शासन देख लीजिए, शासन क्या हो गया, शासन राजा महाराजा जो शासन करता था, ठीक ना, या अंग्रेज जो शासन करता था, तो वो उसका एक अलग मतलब हो गया शासन का। अब यहाँ पर क्या आ गया, एक नया शब्द, नया शब्द क्या जुड़ गया, अनु। अनु एक नया शब्द जुड़ गया, तो इसका एक विशेष अर्थ प्रकट हो गया। तो अनुशासन का एक विशेष प्रकट होता है कि एकदम इस शासन क्या हो गया, मूल शब्द, और उपसर्ग क्या हो गया, अनु, और कुल मिला के एक नया शब्द बन गया अनुशासन। तो अनुशासन में अनुशासन मतलब एकदम। अब कुछ ऑब्जेक्टिव देख लेते हैं, ठीक है ना। तो ये सब इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव है, और ये मैं ऑब्जेक्टिव लूसेंट से लिया हूँ, ठीक है ना, लूसेंट का है ये, लूसेंट का, ठीक ना। तो लूसेंट का ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, और ये हर बार चार से पाँच ऑब्जेक्टिव सब एग्जाम में पूछा जाता है उपसर्ग से। तो क्या क्या इन देख लीजिए, जैसे कि यहाँ पर कह रहा है उपवन में कौन सा उपसर्ग है, ये 2019 में पूछा गया था। उपवन में कौन सा उपसर्ग है, हर्षउ, उप, उप, अप। तो उपवन में कौन सा उपसर्ग हो जाएगा, तो यहाँ पर कौन सा उपसर्ग हो जाएगा, देख लीजिए वन। वन मतलब आप लोग समझते हैं कि वन मतलब होता है जंगल झाड़, ठीक ना, वन आप लोग घूमने गए होंगे। और उप एक नया शब्द आ गया, नया शब्द क्या आ गया, उप। तो उप क्या हो गया यहाँ पर, उपसर्ग हो गया, इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी उप। सेम उसी तरह ले लीजिए बेईमान, बेईमान में कौन सा उपसर्ग है, तो देख लीजिए यहाँ पर तो बेहन, बेई, बेईमा, बेई, बे, तो बेईमान, मान का एक अलग मतलब होता है, और बेई ईमान नहीं, यहाँ पर देख लीजिए ईमान, ठीक है ना, ईमान, ईमान एक स, इसका देख लीजिए आप लोग दो तरीके से बना सकते हैं इसको। सबसे पहले तो आप लोग संधि विच्छेद भी कर सकते हो। तो संधि विच्छेद करने से क्या होगा, बे जोड़ ईमान, ईमान, तो क्या हो गया, ये ईमान जो है ये मूल शब्द हो गया, और ये जो हो गया ये एक क्या हो गया, उपसर्ग हो गया, ठीक ना। तो सेम उसी तरह निवास का भी देख लो, 2020 में, 2018 में, 2018 में, 2018 में, तो ये सब इम्पोर्टेंट है। देख लीजिए भरपेट में कौन सा उपसर्ग है, भरपेट में कौन सा उपसर्ग है, तो भ, भा, भर, ओ, तो ऑप्शन नंबर चार दे दिए हैं, तो भरपेट में कौन सा उपसर्ग होगा, तो देख लीजिए भर पेट, भर पेट है ना, तो पेट, पेट का मतलब होता है पेट एक मतलब होता है, और भर आ गया, भर, तो उपसर्ग कौन सा हो गया, भर हो गया। सेम संधि विच्छेद कर दो, हो जाएगा। देख लीजिए और भी दिखाता हूँ जो अच्छे से दिखाई देता हो, ठीक ना। अब देख लीजिए यहाँ पर पुरातन, पुरातन में कौन सा उपसर्ग है, 2018 में पूछा गया है। तो पुरातन में देख लीजिए पुरातन, तो पुरातन में उपसर्ग क्या हो जाएगा, पूर्व हो जाएगा। इसका संधि विच्छेद कर दीजिए, ठीक ना। तो आज का इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में।